हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको patiala salwar बनाना सिखाएंगे, जिसकी cutting हम आपको बिल्कुल डिटेल में बताने वाले हैं। patiala salwar बनाने के लिए यहाँ पर मैंने ढाई मीटर कपड़ा लिया है और ढाई मीटर कपड़े को फोर फोल्ड में जमाया हुआ है। देखिए इस तरह से इसकी ये ऊपर वाली साइड है, यहाँ से हम कपड़े को ऐसे एक लाइन ड्रॉ करके सीधा कर लेंगे। इसकी बंद वाली साइड मैंने अपनी तरफ रखी है और खुली वाली साइड दूसरी तरफ। तो देखिए हमने कपड़े को लाइन ड्रॉ करके सीधा कर लिया है। उसके बाद हम जितनी भी शलवार की लंबाई रखना चाहते हैं उतना हम निशान लगाएंगे। देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमें शलवार की लंबाई जितनी भी रखनी है उसमें से हम सात इंच का बेल्ट लगाएंगे। तो बेल्ट को इस तरीके से इंची टेप को बाहर निकाल कर रखते हुए लंबाई में एक इंच प्लस करके निशान लगाना है। जैसे चालीस इंच लंबाई है हमारी टोटल, सात इंच इंची टेप को बाहर निकालते हुए हमें इकतालीस इंच पर एक इंच प्लस करके इकतालीस पर हमें निशान लगाना है। अब हम इन दोनों निशानों को आपस में ऐसे मिला देंगे और एक लाइन ड्रॉ कर देंगे। तो ये हमारा टोटल लंबाई का निशान है, जो कि चालीस इंच लंबाई थी, हमने इसमें एक इंच प्लस करके लिया है। उसके बाद यहाँ पर हम दो इंच बॉटम के लिए लेंगे। यहाँ पर मैं दो इंच चौड़े शलवार के पांचे फोल्ड करूँगी। आप अपनी पसंद के अनुसार ले सकते हैं, एक या डेढ़ इंच, जितना भी आपको पसंद हो। तो देखिए यहाँ पर भी मैंने लाइन ड्रॉ करके इसे सीधा कर दिया है। अब हमें यहाँ पर तैयार पांचे का निशान लगाना है। तो पांचे तैयार मैं साढ़े छः इंच के रखूँगी मीडियम, और उसके बाद हमें यहाँ पर डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेना है। देखिए इस तरीके से नीचे की तरफ हम मिला देंगे और इसे हम हल्का सा तिरछा मिलाएंगे। देखिए इस तरीके से। उसके बाद हम ये खुली वाली साइड की तरफ आसन का निशान लगाएंगे। तो नॉर्मली हमारे जो आसन का निशान लगाते हैं हम सात इंच इंची टेप को बाहर बेल्ट को छोड़ते हुए पंद्रह इंच पर निशान लगाते हैं, लेकिन हमें इस शलवार में घेरे को बढ़ाना है, यानी patiala salwar हमें बनाना है। तो यहाँ पर हम पंद्रह इंच से आठ इंच और नीचे की तरफ तेईस इंच पर निशान लगा देंगे। देखिए इस तरीके से तेईस इंच वाला जो निशान है उसे हम इस मार्जिन वाले निशान से मिला देंगे।
देखिए इस तरीके से, जैसे मैंने वीडियो में मिलाया है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने इस निशान को यहाँ से मिला दिया है। ये देखिए सात इंच इंची टेप को बाहर छोड़ते हुए मैंने इस तरीके से इस निशान को बॉटम से मिला दिया है। उसके बाद हम इसे बिल्कुल सेम कट कर लेंगे जितना हमने इसमें निशान लगाया है। देखिए इस तरीके से हमें बिल्कुल सेम कट करना है क्योंकि मार्जिन वगैरह हमने पहले ही ले लिया था। देखिए कट कर दिया है हमने। अब हम यहाँ पर एक कट लगा लेंगे। देखिए इस तरीके से पकड़ते हुए एक हमें कट लगाना है जिससे कि यहाँ से हमारे पांचे फोल्ड होंगे। तो देखिए इस तरीके से पांचे फोल्ड हो जाएँगे। उसके बाद ये जो कलियाँ बची हुई है साइड से, इसे हम यूज़ करके अपनी शलवार को patiala salwar बनाएँगे। तो ये चार कलियाँ हैं। देखिए इसे किस तरह से हमें यूज़ करना है। शलवार को थोड़ा हम आगे की तरफ रखेंगे खिसकाकर और थोड़ा सा स्पेस बनाकर हमें इस तरीके से इन कलियों को सेट करना है। देखिए यहाँ पर हम कलियों को लगभग आधा इंच चढ़ा कर रखेंगे। देखिए इस तरह से मैंने आधा इंच जॉइंट करने के लिए चढ़ा कर रखा है। और उसके बाद यहाँ पर हम आसन का निशान लगाएँगे। सात इंच का बेल्ट है हमारा, तो ऊपर की तरफ इंची टेप को छोड़ देंगे सात इंच। और यहाँ पर हम पंद्रह से सोलह या सत्रह इंच पर निशान लगाएँगे। ये हैवी साइज सलवार है तो मैंने यहाँ पर पंद्रह इंच टोटल था हमारा आसन, दो इंच की लूजिंग डालकर सत्रह इंच पर निशान लगाया है। और इस नोक को हमने ऐसे मिला दिया है आसन से। ये जो नोक एक्स्ट्रा निकली थी इसे हमने आसन से मिला दिया है एकदम बराबर। अब इसे हम इस तरीके से कट कर देंगे और यहाँ से भी हम इसे इस तरीके से घुमाने के बाद इसे भी एक्स्ट्रा को कट कर देंगे और इसे हल्का सा शेप देते हुए कटिंग कर देंगे। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमारी कलियाँ जो हैं वो निकल चुकी हैं। ये चार कलियाँ हैं जो कि यहीं पर जॉइंट हो जाएँगी। अब ये साइड से बचे हुए पीसेस हैं जो कि चार पीसेस में है, मैं दो हटा दूँगी और यहाँ पर मुझे सिर्फ दो पीस लेना है। देखिए हल्का सा प्रेस लगाते हुए हमने दो पीसेस को ले लिया है। उसके बाद हम यहाँ पर म्यानी को कट करेंगे। तो देखिए सबसे पहले हमें हाफ इंच इस तरीके से यहाँ पर निशान लगाना है। निशान लगाते हुए यहाँ हम साढ़े आठ इंच पर इस तरीके से निशान लगाएँगे गोलाई में। देखिए ऐसे मिलाते हुए साढ़े आठ इंच पर गोलाई में निशान लगा दिया है। अब हम गोलाई में ही इसे कट कर देंगे।
देखिए दोस्तों, इस प्रकार से हमने यहाँ पर कट कर दिया है। अब ये जो नोक थोड़ी सी दिख रही है इसे भी हम कट कर देते हैं। तो देखिए इस प्रकार से हमारी म्यानी कट चुकी है। अब ये जो इसकी नोक है हाफ इंच की, वो भी हम कट कर देंगे। देखिए हमने म्यानी को काट दिया है। अब ये यहाँ पर सेट हो जाएगी। उसके बाद हम बचे हुए फैब्रिक से बेल्ट को कट करेंगे। तो अब हम इसे हटा देंगे और अपने बेल्ट को कटिंग करेंगे। तो इसे साइड कर देते हैं। बाकी का जो हमारा बचा हुआ फैब्रिक था उससे हमें बेल्ट की कटिंग करना है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने बचा हुआ कपड़ा लिया है और इस कपड़े को हम इस तरह से जमा लेंगे। देखिए इस तरह से हमने इस कपड़े को रख लिया है। ये कपड़ा जो है वो डबल में है, डबल में हमने कपड़े को रखा है। अब हम सबसे पहले अपने तैयार बेल्ट का निशान लगाएंगे जो कि सात इंच का है। तैयार बेल्ट यहाँ पर सात इंच का है तो मैंने सात इंच पर निशान लगाया और तीन इंच मैंने इसमें मार्जिन लिया है। दो इंच का नेफा फोल्ड करूंगी और एक इंच सिलाई के लिए, तो टोटल यहाँ पर हमारा दस इंच हो जाता है। तो हम यहाँ पर दस इंच पर निशान लगाते जाएंगे इस तरीके से। अब ये जो निशान हमने लगाए हैं इन निशानों को हम सीधा करते हुए मिला देंगे। देखिए इस प्रकार से ये सात इंच वाला निशान है जो कि मैं मिला रही हूँ और ऊपर जो हमने एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए तीन इंच का निशान लगाया था उसे भी मैं आपस में मिला रही हूँ। देखिए ये दोनों निशान लग चुके हैं। अब हमें बेल्ट को कितना चौड़ाई में रखना है उसका निशान हम लगाएंगे। तो बेल्ट हमारा तैयार है तीस इंच का, तो यहाँ पर मैं तीस इंच पर निशान लगा लूंगी। ये खुलकर डबल में तीस इंच है, खुलकर ये साठ इंच हो जाएगा। तीस इंच पर मैंने निशान लगाया है और यहाँ पर नेफा फोल्ड करने के लिए यहाँ पर मैंने डेढ़ इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन लिया है। और इस तरीके से हमने बेल्ट की मार्किंग कर ली है। नेफा के फोल्ड करने के लिए हमने डेढ़ इंच अलग से लिया हुआ है। अब हम बिल्कुल निशान पर ही इसे कट कर देंगे। देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने अपनी शलवार की कटिंग कर ली है। ये कलियां हैं शलवार की और ये म्यानी है, पांचे और बेल्ट है। ये शलवार का फाइनल लुक है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें।